Hello everyone, welcome back to my channel. Episode seven की शुरुआत में कांगबे रास्ते पे भागते हुए Mystic Pop-Up Bar को ढूंढ रहा था। वो वोलजू और मैनेजर गुई का नाम पुकारता है, पर उनका कहीं पे अता पता नहीं था। वो काफ़ी निराश हो जाता है। इसी बीच वोलजू और मैनेजर गुई क्वीन योमरा के पास थे। क्वीन योमरा उन्हें बताती है कि वो उस बच्चे को कपल से वापस नहीं लेगी, क्योंकि उस बच्चे को ऑलरेडी उस कपल को दे दिया गया है, पर इसके पनिशमेंट में उनका ये केस उनके टारगेट वाले कोटा में काउंट नहीं किया जाएगा और उन्हें 120 घंटे आफ्टर लाइफ में कम्युनिटी सर्विस करना पड़ेगा और 120 घंटे की सर्विस करने के बाद ही उन्हें Mystic Pop-Up Bar को फिर से ओपन करने दिया जाएगा। वोलजू क्वीन योमरा से आर्ग्यू करती है, पर एट द एंड वो कम्युनिटी सर्विस करने के लिए मान जाती है। फिर हमें उन दोनों को रीइंकार्नेशन कमेटी के साथ काम करते हुए दिखाया जाता है, जहां कमेटी के मेंबर्स लोगों की लाइफ को रिव्यू करके उन्हें ग्रेड्स देते हैं। ग्रेड ए का मतलब उन्हें इंसान के रूप में पुनर्जन्म दिया जाएगा, ग्रेड बी जानवर और ग्रेड सी कीड़े के रूप में उनका पुनर्जन्म होगा। वहाँ एक आदमी जो फ्रूट्स बेचा करता था, पर वो फ्रूट्स पे वैक्स और डेंजरस केमिकल लगा के बेचा करता था, उसे गोबर खाने का कीड़ा यानी ग्रेड सी का सज़ा दिया जाता है। उसके बाद सात फायर फाइटर्स जो लोगों को बचाते हुए खुद मर जाते हैं, उन्हें ग्रेड ए यानी ह्यूमंस का जन्म के लिए अलॉट किया जाता है, जहां उन्हें अगले जन्म में सेवन मेंबर्स का बॉय बैंड बीएलएस के रूप में इनकारनेशन किया जाएगा। अगर ये वीडियो आर्मी देख रही है तो उन्हें समझ जाएगा ये किसका रेफरेंस दिया जा रहा है। अब नेक्स्ट स्टेप में उन लोगों को शावर ऑफ ऑब्लिगेशन के लिए भेजा जाता है, जहां सभी लोग जो ये शावर लेंगे उनके इस जन्म की सारी यादों को इरेज किया जाता है। अब काम से ब्रेक के दौरान मैनेजर गुई कांगबे को याद करता है, पर वोलजू बोलती है कि वो अपने डांस कंपटीशन के प्रैक्टिस में बिजी होगा। वो दोनों बात करते हैं कि उनके पास और कितने घंटे यहाँ काम करने के लिए बचे हैं और पनिशमेंट पूरा करने के बाद उनके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचेगा उनके टारगेट कंप्लीट करने के लिए। वोलजू मैनेजर गुई को बोलती है कि वो अगर अपना टारगेट कंप्लीट नहीं कर पाई तो मैनेजर गुई वापस आफ्टर लाइफ पुलिस ज्वाइन कर लेगा, पर वोलजू को तो हेल में भेज दिया जाएगा। पर मैनेजर गुई उसे बोलता है कि उसने अब तक 99,995 लोगों की मदद की है, तो शायद उसे ग्रेड सी लेवल का रीइंकार्नेशन दिया जा सकता है। वोलजू बोलती है कि वो उन सब लोगों से जेलस फील करती है जो लोग शावर ऑफ ऑब्लिगेशन लेके अपनी यादों को भूल जाते हैं, जहां वो 500 साल से अपनी बुरी यादों के साथ है। मैनेजर गुई उसे पूछता है कि क्या उसका पिछले जन्म इतना बुरा था और क्या उस जन्म से उसकी कोई भी अच्छी यादें नहीं जुड़ी है। तो वोलजू बोलती है कि जब वो उसकी माँ के साथ थी तो वो बहुत खुश थी। इसके बाद वो लाइब्रेरी को डस्ट करने जाती है, जहां वो बहुत लोगों के रीइंकार्नेशन रिकॉर्ड्स को चेक करती है। उसी दौरान वो शाही परिवार के रिकॉर्ड्स को भी देखती है और उसे क्राउन प्रिंस का ख्याल आता है और उसे क्राउन प्रिंस के साथ बिताए हुए कुछ अच्छे पल के बारे में भी याद आता है। पर जब वो क्राउन प्रिंस का रिकॉर्ड चेक करने वाली होती है, तभी वहाँ मैनेजर गुई आता है और उसे बोलता है कि क्वीन योमरा ने हम दोनों को बुलाया है। इसी बीच कांगबे वोल्जो और मैनेजर गुई को मिस कर रहा था। तभी योरिन उससे मिलने आती है और उसे पूछती है कि वो डांस प्रैक्टिस के लिए क्यों नहीं आ रहा है। योरिन को लगता है कि उसने कांगबे के मैसेज को इग्नोर किया, उसी वजह से वो उससे नाराज़ है, इसलिए वो कांगबे से माफ़ी भी मांगती है। पर कांगबे बोलता है कि वो उस दिन के बारे में भूल चुका है। कांगबे योरिन को बोलता है कि वो सीआईए ड्यूटीज़ करने में बिजी है, इसलिए वो आज भी प्रैक्टिस करने नहीं आ पाएगा। इसके बाद वापस वो Mystic Pop-Up Bar को ढूंढने जाता है, पर उसे वो जगह खाली मिलती है। कांगबे वोल्जो और मैनेजर गुई के साथ बिताए सारे अच्छे पलों को याद करता है और ये उम्मीद करता है कि काश वो उन दोनों से अपने सपने में मिल पाए। योरिन की रूममेट बोलती है कि कांगबे एक प्लेयर है, इसलिए योरिन भी उसे पसंद करने लगी है। योरिन मना कर देती है तो उसकी रूममेट बोलती है कि उसने अभी तक किसी लड़के को किस नहीं किया है और वो बोलती है कि जब भी वो किसी लड़के को पसंद करती है तो वो उससे दूर भागने लगता है, इसलिए वो कांगबे को पसंद करने से पहले ही उसे किस करे, नहीं तो अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी को किस नहीं कर पाएगी। अब दूसरी ओर वोल्जो और मैनेजर गुई क्वीन योमरा से मिलने जाते हैं। क्वीन योमरा कुछ बोलने से हिचकिचाती है, पर अंत में वो उन दोनों से मदद मांगती है। अब फ्लैशबैक में जब वो अपना हेल के क्षेत्रों को चेक करने जाती है, तभी उसे जेड एम्परर से गुस्से वाला मैसेज आता है, जो उसे एक दुष्ट आत्मा जो आफ्टर लाइफ से भाग गया है उसके बारे में पूछ रहा था। वो उसको उसके पोजीशन से निकालने की बात करता है। तो क्वीन योमरा जेड एम्परर से थोड़ा समय मांगती है उस दुष्ट आत्मा को ढूंढने के लिए। उसी वक्त क्वीन योमरा को सामसिन का सहानुभूति वाला मैसेज आता है। तो क्वीन योमरा जेड एम्परर का नाम लेते हुए एक गुस्से वाला मैसेज सामसिन को भेजने ही वाली थी, पर तभी एक एम्प्लॉय उससे टकरा जाता है और गलती से वो मैसेज जेड एम्परर को चला जाता है। क्वीन योमरा जेड एम्परर को माफी वाला मैसेज टाइप करती है, पर तभी उसके सेलफोन का बैटरी खत्म हो जाता है। वो भागते हुए अपने फ़ोन को चार्ज करने जाती है, वहाँ लगाया हुआ एक वायर को निकाल देती है और अपने चार्जर के वायर को उस सॉकेट में फिक्स करती है। पर दुर्भाग्यपूर्ण उसने जो वायर को निकाला था वो शावर ऑफ ऑब्लिगेशन का था और उसी वक्त एक आत्मा जिसकी मेमोरी को इरेज करना था वो अंदर था और जो उस आत्मा को इंचार्ज थी वो वॉशरूम गई थी और उस आत्मा ने शावर ऑफ ऑब्लिगेशन ना काम करने के बारे में किसी को बताया नहीं और उस आत्मा को फिर धरती पे भेज दिया गया। अब क्योंकि बिना उसकी यादों को मिटाए धरती पे भेज दिया गया, वो वहां से गायब हो गया। क्वीन योमरा वोल्जो और मैनेजर गुई को उस आत्मा को ढूंढने बोलती है, इससे पहले कि जेड एम्परर को इसके बारे में पता चले और वो उसे नौकरी से निकाल दे। वोल्जू इस मौके को लेके क्वीन योमरा से नेगोशिएट करती है कि जैसे ही वो लोग इस आत्मा को पकड़ेंगे तो वो उसके Mystic Pop-Up Bar को वापस खोलने की अनुमति देगी और उसके डेडलाइन को 10 दिनों के लिए बढ़ा देगी। साथ में ये केस को उनके कोटा में काउंट करेगी। अब ना चाहते हुए भी क्वीन योमरा ये सब शर्तों के लिए मान जाती है। अब हमें उस आत्मा का इंट्रोडक्शन दिया जाता है। उस आत्मा का नाम जंग बोक्सो है। वो एक गैम्बलर था जिसके जीवन का एक ही मकसद था गैम्बलिंग करके बड़े जैकपॉट को हिट करना। अब उसके इस आदत की वजह से वो अपने परिवार और दोस्तों दोनों से ही पैसे लेता था और साथ में काफ़ी लोगों से लोन भी ले रखा था। उन लोगों से भागते वक्त ही उसकी मृत्यु हो जाती है और रीइंकार्नेशन की कमेटी उसे ग्रेड बी का जन्म देने के लिए धरती पर भेजती है, जहां उसका जन्म एक मुर्गी के रूप में होना था। पर क्योंकि उसकी याददाश्त को मिटाया नहीं गया था, उसे एक मुर्गी के रूप में नहीं पैदा होना था। पर वो उस मुर्गी के अंदर अपनी आत्मा को डालने ही वाला था, तभी वहाँ एक आदमी आता है और वो पैर फिसल के गिर जाता है। बोक्सो को लगता है कि मुर्गी से अच्छा है कि वो इस बूढ़े आदमी के अंदर रहना बेहतर होगा, इसलिए बोक्सो उस बूढ़े आदमी के अंदर अपनी आत्मा को डाल देता है। पर जब बोक्सो को पता चलता है कि वो आदमी बहुत अमीर है, वो अंदर से काफ़ी खुश हो जाता है। अब दूसरी ओर कांगबे वापस Mystic Pop-Up Bar को चेक करने जाता है और इस बार वोल्जू और मैनेजर गुई उसे वहां पे मिलते हैं। कांगबे खुशी से इतना भावुक हो जाता है कि उसकी आंखों से आंसू निकलते हैं। वो दोनों कांगबे को अपना अगला टास्क बताते हैं। वो तीनों मिलके उस घर पे जाते हैं जहां बोक्सो को मुर्गी के रूप में जन्म लेना था। वहां जाने पर कांगबे को पता चलता है कि वो घर काप्योल मार्ट के चेयरमैन का था। मैनेजर गुई और कांगबे दोनों ही डिलीवरी बॉयज़ के रूप में घर के अंदर जाते हैं। मैनेजर गुई मुर्गियों से उनकी भाषा में बात करने की कोशिश करता है, पर मुर्गियां उसे कुछ बताते नहीं हैं। फिर मैनेजर गुई कांगबे को मुर्गी को टच करने बोलता है। कांगबे के टच करने के बाद मुर्गियां मैनेजर गुई को बताते हैं कि बोक्सो की आत्मा चेयरमैन के शरीर के अंदर है। अब कार के अंदर बोक्सो याद करता है कि उसकी मौत कैसे हुई थी। वो अपने दोस्त से पैसे मांगने गया था। उसका फ्रेंड बोलता है कि कब तक तुम ऐसी जिंदगी जियोगे और मुझसे पैसे मांगते रहोगे, पर एट द एंड वो उसे पैसे देने के लिए मान जाता है। वो बोलता है कि ये आखिरी बार है जब वो उसे पैसे देने वाला है। तभी उसका फ्रेंड को कॉल आता है। बोक्सो उसके फ्रेंड को ये बोलते हुए सुनता है कि तुम अब तक क्यों नहीं पहुंचे। उसी वक्त लोन शार्क्स आ जाते हैं और बोक्सो को ऐसा लगता है कि उसका फ्रेंड उसे लोन शार्क्स को पकड़वाने वाला है, इसलिए वो वहां से भागता है और उसी वक्त एक कार आके उसे कुचल देती है और उसकी मृत्यु हो जाती है। वो अपने दोस्त से बदला लेने के लिए डिसाइड करता है। वो वही लोन शार्क्स को पैसे देके उसके फ्रेंड के फ्रूट शॉप्स को बर्बाद करने बोलते हैं और उन लोग उसके फ्रेंड्स के शॉप को बर्बाद करते हैं और साथ में उसके फ्रेंड को बुरी तरीके से मारते भी हैं। ये तीनों बोक्सू की हरकतों को देखने के बाद सोचते हैं कि बोक्सू के वजह से चेयरमैन का नाम खराब हो जाएगा और अब तो उसके पास पैसा और शक्तियाँ भी है। वोल्जू बोलती है कि अब उनके पास एक ही रास्ता है, उन्हें बोक्सू को मैजिक ड्रिंक पिलाना पड़ेगा, पर अब उनका Mystic Pop-Up Bar भी सस्पेंड हो चुका है।
कांगबे अपने रिहर्सल्स के लिए जाता है। वहाँ चेयरमैन सबके लिए खाना और गिफ्ट्स लेके आते हैं। वहाँ कांगबे को पता चलता है कि जीतने वाले कपल को चेयरमैन एक विश ग्रांट करेंगे। अब कांगबे वोल्जू और मैनेजर गुई को ये बताता है और बोलता है कि वो इस डांस कंपटीशन को जीतेगा और चेयरमैन को अपने घर पे ड्रिंक के लिए इनवाइट करेगा, जहाँ वो तीनों उन्हें मैजिक ड्रिंक पिला सकते हैं। कांगबे अपना डांस प्रैक्टिस डबल कर लेता है। योरिन को ऐसा लगता है कि वो उसके लिए ही डांस कंपटीशन को जीतना चाहता है। वो कांगबे से पूछती है कि वो अचानक इतना प्रैक्टिस क्यों कर रहा है। कांगबे बोलता है कि वो किसी ऐसे व्यक्ति के लिए डांस कॉम्पिटिशन को जीतना चाहता है जो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। योरिन को लगता है कि वो इंपॉर्टेंट व्यक्ति वो खुद है। वो बहुत एक्साइटेड हो जाती है। अब प्रैक्टिस के दौरान योरिन कांगबे को खुद के इतने करीब देख के उसे अपने रूममेट की बात याद आती है कि उसे कांगबे को किस करना चाहिए। वो मुस्कुराने लगती है, पर फिर वो अचानक अपने सेंसेस में आ जाती है। इसी बीच चीफ योम अपने असिस्टेंट के साथ डिनर कर रहे थे। उनका असिस्टेंट बोलता है कि एक दुष्ट आत्मा जो आफ्टर लाइफ से भाग गया है, उसे पकड़ने के लिए उन्हें चीफ योम की मदद की ज़रूरत है, क्योंकि सारे अधिकारियाँ वो दुष्ट आत्मा को पकड़ने के लिए परेशान हो रहे हैं। जैसे ही चीफ योम वो आत्मा का फोटो देखता है, वो और कोई नहीं किम वन यंग था, जिसकी मृत्यु साल 1520 में हुई थी। चीफ योम किम वन यंग का फोटो देख के बहुत परेशान दिखते हैं। अब अगले दिन डांस कॉम्पिटिशन था। वोल्जू और मैनेजर गुई कांगबे और योरिन को जिताने के चक्कर में दूसरे प्रतियोगियों के चीज़ों के साथ छेड़छाड़ करना शुरू करते हैं। जैसे कि वोल्जू किसी के पैंट के नाड़े को काट देती है, किसी के शूज़ पे वैक्स लगा देती है और किसी के शर्ट पे गंदे बदबू वाला परफ्यूम लगाती है। दूसरी ओर मैनेजर गुई एक जोड़ी को पेट खराब होने की गोली एक जूस में मिक्स करके पिलाने की कोशिश करता है, पर वो जोड़ीदार मैनेजर गुई से बहुत प्रैक्टिस करवाती है, जिससे थक के मैनेजर गुई खुद ही वो जूस को पी लेता है और उसका पेट खराब हो जाता है। अब परफॉर्मेंस के दौरान सभी लोग अपने परफॉर्मेंस के बीच में प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, पर एक जोड़ी जिसे मैनेजर गुई जूस पिलाना चाहता था, वो कपल काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। इसे देख योरिन डिस्करेज हो जाती है, पर कांगबे उसे मोटिवेट करता है और दोनों काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं और इस डांस कॉम्पिटिशन को जीत जाते हैं। जब चेयरमैन ट्रॉफी और चेक देता है और उनसे उनकी विश पूछता है, योरिन बोलती है कि उसे परमानेंट एम्प्लॉय की पोजीशन चाहिए। चेयरमैन मान जाता है, जहां कांगबे चेयरमैन को ड्रिंक के लिए इनवाइट करता है। चेयरमैन कांगबे के घर ड्रिंक पे जाता है, जहां उसे वोल्जू और मैनेजर गुई ज्वाइन करते हैं। अब कुछ बातें करने के बाद कांगबे चेयरमैन को मैजिक ड्रिंक देता है। चेयरमैन के मैजिक ड्रिंक पीने के बाद वो ड्रीम वर्ल्ड में ट्रांसपोर्ट हो जाता है। उस वक्त पे जब बोक्सू का एक्सीडेंट हुआ था, वो अपने एक्सीडेंट से उठता है और उसे अपने सामने पैसे दिखते हैं। वो उस पैसे को उठाता है और उसे आगे और पैसे मिलते हैं। वो उन पैसों को फॉलो करके जाता है। वो लोन शार्क के ऑफिस तक पहुंच जाता है, जहां उसे पता चलता है कि उसके फ्रेंड ने उसका पूरा लोन पे किया था। जब वो अपने फ्रेंड से मिलने जाता है, उसका फ्रेंड और उसकी गर्लफ्रेंड के बीच के बातचीत सुनता है। उनकी बातचीत से उसे पता चलता है कि बोक्सू ने अपने फ्रेंड की मम्मी की सर्जरी के लिए दस साल पहले मदद किया था, इसलिए उसका फ्रेंड हमेशा बोक्सू को मदद करता था। उसने बोक्सू को सारे सेविंग्स दे दिए, यहाँ तक कि उनकी शादी के सेविंग्स भी दे दिए। इस वजह से उसकी गर्लफ्रेंड उसे छोड़ के चली जाती है।
बोक्सू को बहुत गिल्टी फील होता है। तब वोल्जू वहाँ आती है और बोक्सू को बोलती है कि क्या तुम अभी अपने दोस्त को समझ पाए। बोक्सू अपने दोस्त से माफ़ी मांगना चाहता था और उसकी लाइफ को बेहतर बनाना चाहता था। तो वोल्जू उसे बोलती है कि अगर वो आफ्टर लाइफ वापस चला जाएगा जहाँ उसका पनिशमेंट अब ग्रेड सी यानी कीड़े के रूप में पुनर्जन्म होगा, अगर वो दिल से अपने पनिशमेंट को एक्सेप्ट करेगा तो वोल्जू उसके दोस्त की मदद करेगी। बोक्सू मान जाता है और वापस आफ्टर लाइफ चला जाता है। अब अगले दिन कांगबे और योरिन अपने ब्रेक पे मिलते हैं और अपने कॉम्पिटिशन के बारे में डिस्कस करते हैं। कांगबे योरिन को पूछता है कि वो कंपटीशन में जीते हुए पैसे का क्या करने वाली है। योरिन कांगबे के लिप्स को देखती है और उसके लिप्स के टेम्पटेशन को रेजिस्ट नहीं कर पाती और फाइनली योरिन कांगबे को किस करती है, पर किस करने के बाद वहाँ से भाग जाती है। अब रात में चीफ योम का असिस्टेंट टेरेस पे दुष्ट आत्मा का वेट कर रहा था, तभी वन्यंग वहां आता है। अब दोनों के बीच फाइट होता है, पर अंत में वन्यंग असिस्टेंट का गला पकड़ लेता है। तो असिस्टेंट उससे पूछता है एक साधारण दुष्ट आत्मा इतना स्ट्रॉन्ग कैसे हो सकता है। वन्यंग बोलता है कि वो पूरे कंट्री के दुष्ट आत्माओं के ताकत को कलेक्ट कर रहा था, इसलिए वो इतना स्ट्रॉन्ग है। वन्यंग अपना मुंह खोल के असिस्टेंट का एनर्जी छीन लेता है और एक ही पल पे असिस्टेंट हवा में गायब हो जाता है। अब शाम को तीनों Mystic Pop-Up Bar के रीओपनिंग का खुशी में सेलिब्रेट कर रहे थे। कांगबे अपने ख्यालों में खोया था, अभी भी वो योरिन के बारे में सोच रहा था। मैनेजर गुई उसे पूछता है कि क्या योरिन और उसके बीच में कुछ हुआ है। कांगबे मना कर देता है। फिर मैनेजर गुई उन दोनों को बताता है कि उसने लोन शार्क को अरेस्ट करवा दिया है और बोक्सू के फ्रेंड को उसके पैसे वापस मिल गए हैं और उसका उसकी गर्लफ्रेंड के साथ पैचअप भी हो गया है। कांगबे वोल्जू और मैनेजर गुई को बताता है कि जब वो लोग यहाँ नहीं थे तो उसने उन लोगों को बहुत मिस किया। तभी मैनेजर गुई उसे याद दिलाता है कि एक बार वोल्जू का टारगेट खत्म हो जाएगा तो वो लोग गायब हो जाएंगे। वोल्जू उसे बाकी सारे लोगों के जैसे नॉर्मली अपने लाइफ को जीने बोलती है। वो उसे खुद के लिए गर्लफ्रेंड भी ढूंढने बोलती है। हालांकि कांगबे जानना चाहता था कि वो पिछले जन्म में कौन था। वो दोनों उसे बोलते हैं कि ये एक सीक्रेट है और पिछले जन्म की यादों को जानने से कभी किसी का फायदा नहीं होता, क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी को नई तरीके से कभी भी नहीं जी पाएंगे। अब चीफ योम उस बिल्डिंग पे जाते हैं जहां असिस्टेंट और वन्यंग के बीच फाइट हुआ था। वो खुद से वन्यंग को बुलाते हैं क्योंकि वन्यंग को अपने दर्द को कम करने में चीफ योम उसकी मदद करना चाहते थे। उसके बाद chief Yom mystic pop-up bar जाते हैं और बोलते हैं कि उसने उन लोगों को बहुत मिस किया, पर वोल्जू बोलती है कि आपने हमें नहीं सिर्फ हमारे खाने को मिस किया। वो तीनों चीफ योम को पार्टी देने बोलते हैं तो चीफ योम मान जाते हैं। जैसे ही वो तीनों बाहर निकलते हैं, पीछे से चीफ योम अलग तरीके से देखते हैं और एपिसोड सेवन यहीं पे ख़त्म होता है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो मिलती हूँ मैं आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.